Hello friends, myself Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, director JaipurDoorbeen Hospital, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हैं इस नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं डिलीवरी के बाद अपनी केयर कैसे करें। बहुत सारी महिलाओं का हमेशा एक बहुत ही कॉमन सवाल है जो हमसे बार-बार पूछा जाता है कि मैडम डिलीवरी के बाद हम क्या करें और क्या ना करें। तो इस वीडियो में हम आपको यही सारी बातें बताने जा रहे हैं कि क्या आपको करना चाहिए और क्या आपको नहीं करना चाहिए। सबसे पहले तो आपको ये देखना पड़ेगा कि आपकी डिलीवरी किस मेथड से हुई है, यानी कि नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी है या सिजेरियन सेक्शन है। नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी का मतलब नॉर्मल रास्ते से जो डिलीवरी होती है, that is the normal vaginal delivery. और जो पेट काटकर ऑपरेशन से जो डिलीवरी होती है, जिसमें सिजेरियन सेक्शन कहते हैं, जिसमें इतना बड़ा चीरे का निशान आता है, वो है सिजेरियन सेक्शन। अब बात आती है यदि आपकी डिलीवरी नॉर्मल वेजाइनल डिलीवरी है, यानी कि बच्चेदानी के रास्ते से आपकी डिलीवरी हुई है, तो वहाँ पर डिलीवरी के दौरान एक कट दिया जाता है जिसको कि एपिजियोटमी कहा जाता है। एपिजियोटमी एक तरीके का बच्चेदानी के मुंह को बढ़ाने का रास्ता है जिससे कि बच्चे की डिलीवरी आसान हो सके। उस पर जो टाँके लगाए जाते हैं वो काफ़ी घुलने वाले होते हैं, जो कि पाँच से छः हफ्ते के अंदर पूरी तरह डिज़ोल्व हो जाते हैं। लेकिन जब तक वो टाँके रहते हैं तब तक आपको अपनी खास केयर रखनी पड़ती है। जब भी आप बाथरूम जाती हैं, जब भी आप टॉयलेट यूज़ करती हैं तो टाँकों को क्लीन करना होता है और आपके डॉक्टर ने आपको बीटाडीन या सेवलॉन या कुछ भी ऐसा एंटीसेप्टिक लोशन दिया होगा जो इनसे टाँकों को आपको साफ़ रखना होता है और उसके बाद में उनको सुखा लेना होता है ताकि उनमें किसी प्रकार का इन्फेक्शन ना हो। दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि जब भी आप बच्चे को दूध पिलाएं तो आप पैर लंबे करके बैठें, आलथी पालथी बना के, यानी कि क्रॉस लेग्स ना बैठें। जैसे ही आप क्रॉस लेग बैठते हैं तो टांकों पे खिंचाव आता है और टाँके खुलने का या फटने का डर होता है। इसीलिए जब भी बैठें अगले चार हफ्ते तक या कम से कम तीन हफ्ते तक पैर सीधे करके बैठे, पैरों को जोड़कर बैठें, उन्हें क्रॉस लेग ना बैठें। तीसरी सबसे इम्पॉर्टेंट बात, अपने खाने पीने का ध्यान। डिलीवरी के बाद जनरली अपने घरों में नॉर्मल खाना नहीं दिया जाता है। बहुत सारे मिथ्स हैं, बहुत सारे अपने रूरल प्रैक्टिसेस हैं या अपने अपने घर का ट्रेडिशन होता है जिसमें स्पेसिफिक खाना दिया जाता है। But as a doctor, as a whole, जो हम आपको सलाह देते हैं वो ये है कि एक नॉर्मल हेल्दी फूड खाना चाहिए जिसमें सारी तरीके की सब्जियां होनी चाहिए। भले ही सब्जियों में मसाला आप कम डालें, क्योंकि यह कहते हैं कि जब भी आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड कर रहे हैं तो अगर आपका जो खाना पीना है वो बच्चे को भी अफेक्ट करता है। इसलिए डेफिनेटली आपका खाना पीना बहुत अच्छा होना चाहिए। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आप केवल दलिया खा रही हैं, दूध पी रही हैं, क्योंकि दलिया और दूध लेने से Constipation की बीमारी बढ़ सकती है, जो कि आपके टाँकों पर प्रेशर बना सकती है, टाँकों में दर्द बढ़ सकता है और Constipation के कारण आपको बवासीर यानी पाइल्स की और फिस्टुला की प्रॉब्लम हो सकती है। इसलिए कब्ज़े से दूर रहने के लिए बहुत सारी सब्जियां अपने खाने में ऐड करें। और एक अच्छी बात होती है अपने ट्रेडिशन में कि अजवाइन दी जाती है। अजवाइन गैस और कब्ज़ी को कम करता है, तो रोटी में डालकर जो अजवाइन खाई जाती है वो आप अच्छे से ले सकती हैं। अगला एक ट्रेडिशन अपने यहाँ होता है कि पानी बहुत कम पीना चाहिए, बट एक्चुअली में डॉक्टरी सलाह ये है कि चार से पाँच लीटर पानी दिन भर में पीना चाहिए। अगर आप चार से पाँच लीटर पानी पीती हैं तो आपका दूध का फ्लो भी अच्छा आएगा, ब्रेस्ट फीडिंग भी आप अच्छे से करा पाएंगी, आपको यूरिन वगैरह अच्छे से आएगा। इसके अलावा आपकी बॉडी में जितने भी टॉक्सिन्स बन रहे हैं वो सारे बॉडी से बाहर निकल जाएंगे और इसके साथ ही आपको कब्ज़ की समस्या भी नहीं होगी। इसलिए पानी ज़रूर पीते रहिए। ये एक मिथ है अपने सोसाइटी में कि पानी ज़्यादा पीने से शरीर बढ़ जाएगा, मोटापा बढ़ जाएगा। तो कई लेडीज़ पानी बहुत कम पीती हैं, जो कि उनके गुर्दे के लिए या किडनी के लिए बहुत ज़्यादा टॉक्सिक हो सकता है। तो ऐसा कभी ना करें और पानी बराबर पीते रहें। इसके अलावा आप लिक्विड्स में दूध ले सकते हैं, दही ले सकते हैं। खटाई देने के लिए लोग मना करते हैं तो हो सकता है कि आपको नींबू और ये सब ना मिले, लेकिन फिर भी आप विटामिन सी की टैबलेट्स ले सकते हैं जिससे कि घाव भर जाए, क्योंकि जितने भी खट्टे फल होते हैं उनमें काफ़ी सारा विटामिन सी होता है जो घाव भरने में मदद करता है। तो खट्टे चीज़ें नहीं देते हैं डिलीवरी में, नॉर्मल ट्रेडिशन है, तो हम सबको तो मना नहीं कर सकते। तो आप विटामिन सी की सिंपल टैबलेट आप खा सकते हैं, आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर देंगी। अगला इम्पॉर्टेंट <clears throat> डिलीवरी के बाद जो ध्यान रखने का होता है कि आपने खाना अच्छे से खा रहे हैं, पानी भी पी रहे हैं, आपने कब्ज़ी का भी ध्यान रख लिया है, अपना बच्चे का ब्रेस्ट फीडिंग का भी ध्यान रख रहे हैं, लेकिन एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट ध्यान है वो है अपने मानसिक स्वास्थ्य का। कुछ घरों में ट्रेडिशन आज भी देखी जाती है कि डिलीवरी जिसकी हुई है या जापा जहाँ बोला जाता है कि उस कमरे में कोई नहीं आएगा, उस लेडी को बाहर नहीं निकाला जाएगा, उसके सर पे एक पट्टा बांध देते हैं कि सर पे हवा ना लगे, कि शरीर कमज़ोर हो गया है और आपको किसी प्रकार की हवा या धूप ना लगे। बट ये बहुत बहुत बड़ा मिथ है और इस वीडियो के थ्रू मैं सभी लेडीज़ को ये बताना चाहूँगी कि ऐसा कुछ नहीं होता है। हमारा शरीर उतना ही स्ट्रॉन्ग है जितना हमारा पहले था, बल्कि डिलीवरी के बाद तो शरीर और मजबूत हो जाता है। इतने दर्द से गुजरने के बाद तो एक नई स्ट्रॉन्गनेस आ जाती है। एक बच्चा आपके हाथ में होता है जिसकी मुस्कान देख के आप वैसे ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं। तो ये कतई नहीं है कि आपका शरीर कोई कमज़ोर हो गया है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपने आपको घर में बंद रखने से postpartum depression की समस्या हो सकती है, जो बहुत ज़्यादा कॉमन देखी जाती है। बीस से तीस परसेंट लेडीज़ के अंदर पोस्टपार्टम ब्लूज़ देखे जाते हैं, यानी कि अगर लेडीज़ किसी से जिसकी लेडी की डिलीवरी हुई है वो किसी से बात नहीं कर रही है और मिल नहीं पा रही है, और धूप नहीं मिल रही है, हवा नहीं मिल रही है, तो डिप्रेशन की शिकार हो सकती है, जो कि बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटिक हो सकता है। आप बच्चे की केयर नहीं कर पाएंगे, आप अपना ध्यान नहीं रख पाएंगे। इसलिए सभी लेडीज़ से प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि डेली दिन में कम से कम एक से दो घंटा धूप ज़रूर लीजिए, नॉर्मल हवा पानी ज़रूर लीजिए ताकि आपका स्वास्थ्य ठीक रहे, लोगों से मिलते रहिए। लेकिन कोरोना के टाइम में ज़रूर प्रिकॉशंस अपने साथ में रखिए। अगर आप रोज़ाना एक से दो घंटे की धूप आप भी लेती हैं और अपने बच्चे को भी धूप में रखती हैं तो आपको विटामिन डी की समस्या नहीं होगी कमी की, क्योंकि विटामिन डी की कमी होना एक बहुत कॉमन समस्या है पोस्ट डिलीवरी पीरियड में, जिससे कि हड्डियां गल जाती है, जिसे ओस्टियोमलेशिया के नाम से जानते हैं, जिससे आपको चलने में फिरने में बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है। इसीलिए आपको रेगुलर दूध पीने की सलाह दी जाती है ताकि आपका कैल्शियम पूरा हो और धूप लें। धूप लेने से आपको विटामिन डी मिलेगा, जिससे कि आपकी हड्डियां मजबूत बनी रहेंगी और आपके बच्चे की भी हड्डियां मजबूत बनी रहेंगी। अगर फिर भी अगर आपको धूप प्रॉपर मात्रा में नहीं मिल पा रही है तो विटामिन डी का सप्लीमेंटेशन ज़रूर लीजिए। हफ्ते में सिर्फ एक बार एक ही गोली खानी होती है। महीने की चार गोलियों से आपकी हड्डियां मजबूत बनी रहेंगी। और साथ ही में बच्चे को भी विटामिन डी की ड्रॉप दी जाती है, जो डेली एक से दो ड्रॉप दी जाती है ताकि बच्चे की हड्डियां भी मजबूत बनी रहे। तो इस तरीके से अभी इस वीडियो में हमने ये जाना कि नॉर्मल डिलीवरी के बाद आप अपनी केयर कैसे करें और कुछ इंपॉर्टेंट बातों का, जिसमें कि खाना पीना और रेस्ट कैसे करना है, वो हमने बताया। इसी के पार्ट टू वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सिजेरियन सेक्शन के बाद अपना ध्यान कैसे रखें और कौन सी बातें हैं खास जिनका कि हमें और ध्यान रखना चाहिए। तो इस वीडियो का पार्ट टू वीडियो ज़रूर देखिए। आपसे फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।